सुप्रभात। तो बच्चों, आज आप अध्ययन करेंगे भाषा परिचय भाग छः, चैप्टर एट सर्वनाम, पाठ आठ सर्वनाम। देखिए, पढ़िए और समझिए। राजेश एक होनहार छात्र है। वह कक्षा छः में पढ़ता है। वह बहुत अच्छा खिलाड़ी भी है। उसे इस वर्ष विद्यालय की वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता में कई पुरस्कार मिले थे। रजनी एक अच्छी लड़की है। वह बहुत अच्छा नृत्य करती है। विद्यालय के वार्षिकोत्सव में उसके कार्यक्रम भी सभी ने, उसके कार्यक्रम की सभी ने बहुत सराहना की थी। उपरोक्त वाक्यों में राजेश के लिए वह तथा उसे शब्द का प्रयोग हुआ है तथा रजनी के लिए वह तथा उसके शब्द का प्रयोग हुआ है। जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, मुझे, तुम, वह आदि। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। सर्वनाम पुरुषवाचक, प्रश्नवाचक, अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, निजवाचक और संबंधवाचक। अब देखिए पुरुषवाचक। अब बोलने वाले, सुनने वाले तथा जिनके बारे में बात हो रही है उनके लिए प्रयोग होने वाले सर्वनाम पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम के भी तीन भेद होते हैं। पुरुषवाचक उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। सेम संस्कृत में भी होते हैं। अब आप देखिएगा उत्तम पुरुष, बोलने वाला अथवा लिखने वाला अपने लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग करता है वे उत्तम पुरुष कहलाते हैं। जैसे मैं, हम लोग, मुझको, हमको, मेरा, हमारा आदि उत्तम पुरुष सर्वनाम है। जब व्यक्ति केवल अपने लिए सर्वनाम का प्रयोग करे तो उसे मैं का प्रयोग करना चाहिए। जब वह अपने और अपने साथियों के लिए सर्वनाम का प्रयोग करे तो उसे हम अथवा हम लोग कहना चाहिए। उदाहरण देखिए, रचना ने कहा मैं घर जाती हूँ। मनोहर और राकेश ने कहा हम लोग भी घर जाते हैं। अध्यापक ने कहा हमें भारतीय होने का गर्व है। नेक्स्ट, मध्यम पुरुष। बात सुनने वाले के लिए अथवा जिनसे बात हो रही है उनके लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग किया जाता है वे मध्यम पुरुष सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे तू, तुम, तुम लोग, तुमको, तेरा, तुम्हारा, आप, आपको, आपका आदि। तू, तुझे, तेरा का प्रयोग कविताओं में कभी-कभी ईश्वर के लिए किया जाता है। कभी-कभी बहुत प्रिय लोगों के लिए भी ये प्रयोग किए जाते हैं। अन्य पुरुष, जिसके बारे में बात हो रही है उसके लिए प्रयोग में आने वाले सर्वनाम अन्य पुरुष सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे वह, वे, उसको, उनको, उसकी, उसे, उसका, यह आदि। प्रश्नवाचक, जिस सर्वनाम का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाए उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वहाँ कौन है, तुम क्या मांगते हो।
अनिश्चयवाचक, अनिश्चित अनिश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जैसे कोई उधर खड़ा है, उसे कुछ दे दीजिए। यहाँ कोई का प्रयोग प्राणवान के लिए और कुछ का प्रयोग निर्जीव के लिए आया है। प्राणवान से तात्पर्य सजीव के लिए और कुछ का प्रयोग निर्जीव के लिए। नेक्स्ट, निश्चयवाचक, जिस सर्वनाम से दूर अथवा पास की बस, किसी वस्तु के निश्चय का ज्ञान हो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे उसका विश्वास मत करो, वह धोखेबाज है, पुस्तक यह है, पुस्तकें वे हैं आदि। निजवाचक, जो सर्वनाम बात करने वाले के लिए प्रयोग होते हैं उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे आप, स्वयं, खुद, अपने आप आदि। उदाहरण, यह कार्य मैं अपने आप कर लूँगा, मैं वहाँ स्वयं चला जाऊँगा। संबंधवाचक, जो सर्वनाम वाक्य में किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध सूचित करता है उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो करेगा सो भरेगा, जो कमाएगा वह खाएगा, जो मेहनत करेगा वह सफल होगा। इन वाक्यों में जो का संबंध सो अथवा वह से है। सर्वनाम का प्रयोग, संज्ञा की तरह सर्वनाम भी विकारी शब्द हैं, लेकिन हिंदी के सर्वनामों में लिंग के कारण किसी प्रकार का विकार नहीं होता है। जैसे राकेश ने कहा मैं जाऊंगा, रीता ने कहा मैं जाऊंगी, तो जाऊंगा और जाऊंगी ये दोनों आप देख रहे हैं। उपयुक्त वाक्यों में मैं का प्रयोग लिंग के कारण प्रभावित नहीं हुआ है। पुल्लिंग एवं स्त्रीलिंग दोनों में समान है। सर्वनाम और उपसर्ग, संज्ञा की ही तरह सर्वनाम के साथ भी परसर्गों का प्रयोग किया जाता है। सर्वनाम में उत्तम पुरुष मैं की रूप रचना नीचे दी गई है। मैं की रूप रचना, कारक कर्ता, एक वचन मैं मैंने, बहुवचन हम हमने, कर्म मुझे मुझको, हमें हमको, करण मुझसे हमसे, संप्रदान मुझे मेरे लिए, हमें हमारे लिए, अपादान मुझसे हमसे, संबंध मेरा मेरे मेरी, हमारा हमारे हमारी, अधिकरण मुझ में मुझ पर, हम में हम पर। ध्यान दीजिए, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं: पुरुषवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, निश्चयवाचक, निजवाचक और संबंधवाचक। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद होते हैं: उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। जो सर्वनाम वाक्य में किसी दूसरे सर्वनाम से संबंध सूचित करता है उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सर्वनाम किसे कहते हैं? इसके कितने भेद होते हैं?
देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। और क्या पूछा है, इसके कितने भेद होते हैं? इसके छह भेद होते हैं, पुरुषवाचक, प्रश्नवाचक, अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, निजवाचक और संबंधवाचक। ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट एंड सेकंड दोनों लिख देंगे तो ये फर्स्ट का आंसर है। नेक्स्ट, पुरुषवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। अब आ जाइएगा आप पुरुषवाचक सर्वनाम, तो पेज नंबर फोर्टी थ्री देखिएगा, इस सर्वनाम वाला जो डायग्राम है उसके जस्ट नीचे पुरुषवाचक, बोलने वाले, सुनने वाले तथा जिनके बारे में बात हो रही है उनके लिए प्रयोग होने वाले सर्वनाम पुरुषवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। और ये भी, हाँ, उदाहरण देकर समझाइए, तो एक एग्जाम्पल देना है हमें, तो कोई भी एक एग्जाम्पल नेक्स्ट पेज में आप देखेंगे, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, किसी में से भी एक एग्जाम्पल आप लिख देंगे। फर्स्ट उत्तम पुरुष में तीन एग्जाम्पल दिए गए हैं, आप एक लिख सकते हैं। नेक्स्ट, पुरुषवाचक सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? अब देखिएगा आप पेज नंबर, फिर से आप पेज नंबर फोर्टी थ्री, पुरुषवाचक सर्वनाम लास्ट लाइन, पुरुष लास्ट डायग्राम जो है पुरुषवाचक, तो उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष, ये तीन भेद होते हैं। डायग्राम ही बना देंगे आप सीधा। नेक्स्ट, निश्चयवाचक तथा अनिश्चयवाचक सर्वनाम में क्या अंतर होता है? अब आ जाइएगा निश्चयवाचक और अनिश्चयवाचक सर्वनाम, page number forty four, page number forty four, third and fourth number जहां दिया गया है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, फोर्थ is निश्चयवाचक सर्वनाम, इन दोनों ही की ही डेफिनेशन लिख देंगे। अनिश्चित व्यक्ति अथवा या वस्तु के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है उसे अनिश्चित अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहा जाता है। और निश्चयवाचक के लिए जिस सर्वनाम से दूर अथवा पास की किसी वस्तु के निश्चय का ज्ञान हो उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो ये अंतर डिफाइन हो जाएगा, इसमें क्लियर हो जाएगा। चलिए second, third, fourth and fifth question का के आंसर्स आपको पीडीएफ में मिलेंगे। धन्यवाद।